ये इसका नाम है म्यूकर माइकोसिस और ये कोई नई बीमारी नहीं है, ये सदियों से हमारे नाक और मुंह में रहती है। साथ जिन लोगों को डायबिटीज़ है और जो लोग लगातार काफ़ी दिन ऑक्सीजन पे रह जाते हैं या जिनमें कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स काफ़ी मात्रा में दिए जाते हैं और काफ़ी देर तक देने पड़ते हैं, उनमें ये बीमारी घर कर लेती है। ये अपॉर्चुनिस्टिक बीमारी है, ये ढूंढती है कमज़ोर शरीर जिसकी इम्यूनिटी वीक हो।
नमस्कार, D5 channel Hindi देख रहे दर्शकों का मैं वंदना स्वागत करती हूं। आज एक बार फिर हम जुड़े हुए हैं homeopathic expert doctor H K Kharbanda ji से। डॉक्टर खरबंदा, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस प्रोग्राम में।
धन्यवाद वंदना जी, नमस्कार सभी को।
डॉक्टर खरबंदा, आजकल एक और बीमारी बहुत ज़्यादा फैलने लगी है और वो है ब्लैक फंगस। तो आप हमें इसके बारे में बताइए कि ब्लैक फंगस है क्या?
वंदना जी, ये म्यूकर माइकोसिस है। अब ब्लैक फंगस कहाँ से नाम पड़ा ये मुझे नहीं मालूम, ना ही किसी हमारे साइंटिफिक वर्ल्ड में ऐसा कोई नाम नहीं है। ये इसका नाम है म्यूकर माइकोसिस और ये कोई नई बीमारी नहीं है, ये सदियों से हमारे नाक और मुंह में रहती है। लेकिन इसके जो केसेस हैं वो बहुत रेयर हैं। साल भर में एम्स या पीजीआई चंडीगढ़ जैसे अस्पतालों में पूरे साल में पाँच या सात केस देखने को मिलते हैं। लेकिन इस जो अब महामारी की बात हम करें तो उसमें साथ जिन लोगों को डायबिटीज़ है और जो लोग लगातार काफ़ी दिन ऑक्सीजन पे रह जाते हैं या जिनमें कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स काफ़ी मात्रा में दिए जाते हैं और काफ़ी देर तक देने पड़ते हैं, उनमें ये बीमारी घर कर लेती है। ये अपॉर्चुनिस्टिक बीमारी है, ये ढूंढती है कमज़ोर शरीर जिसकी इम्यूनिटी वीक हो और वहाँ ये अटैक कर लेती है। ये इस बीमारी का, इसलिए ये बीमारी इस वक्त बहुत ज़्यादा विकराल रूप ले रही है, इतना रूप ले रही है कि चंडीगढ़, हरियाणा, पंजाब और हिमाचल सभी को एक साल के लिए एपिडेमिक डिजीज़ डिक्लेयर करना पड़ा है इसे। तो इसके जो सिम्टम्स की बात करें, इसमें एक ही बात है कि अवेयरनेस ही इसका समाधान है। इस बीमारी के बारे में जागरूकता की कमी है, जागरूक होना पड़ेगा क्योंकि ये इसके बारे में किसी को पता ही नहीं है, क्योंकि पहले रेयर डिजीज था, ये हुआ ही नहीं कभी। तो इसमें क्या होता एरिया है इस बीमारी का, इसी एरिया पे इफेक्ट रहता है। या तो नाक बंद हो जाती है या नाक से लाल, ब्राउन या काले रंग का डिस्चार्ज आ जाता है, नाक में कंजेशन आ जाती है, या फिर आंखें लाल हो जाती हैं, आंखों से डिस्चार्ज आ जाता है, या फिर आपने देखने में धुंधलापन आ जाता है या डबल दिखाई देता है, या ये आंखों के आसपास दर्द है या यहाँ दर्द है, या फेस पे स्वेलिंग आ जाएगी, या फेस पे सुइयां चुभेंगी, या दांत ढीले हो जाएंगे, या कहीं गिर भी सकते हैं, या फिर ये सारे सिम्टम्स जहां कहीं हमें देखने को मिल जाएं, या कोई काले रंग का पैच नाक के अंदर या गले में कहीं दिखे, तो ये और मरीज कुछ ही दिन पहले बीमारी से उबर के आया हो और डायबिटीज़ का मरीज हो, तो ये हमें म्यूकर माइकोसिस का खतरा हो सकता है। और इस केस में हमें पहले ही दिन अपने ईएनटी सर्जन से संपर्क करना है।
ये होती क्यों है?
ये मैम जैसे वायरस है, बैक्टीरिया है, उसी तरह ये एक फंगस है। फंगल डिजीजेज कॉमन है, स्किन में बहुत कॉमन है, आम होती हैं। सिर पे डैंड्रफ हो जाती फंगस की वजह से, पूरे शरीर में हर जगह अलग-अलग तरह की फंगस होती है। फंगल इन्फेक्शन पेट में बड़ा कॉमन है। तो ये सारी बीमारियां एक तरह का जैसे वायरस है, एक बैक्टीरिया है, उसी तरह पैरासाइट है, उसी तरह ये एक जीवाणु है। और ये ट्रॉपिकल कंट्री, भारत जैसे जहाँ बरसात या जहाँ गर्मी बहुत पड़ती हो, वहाँ पे बहुत कॉमन होता है इन कंट्री, ट्रॉपिकल कंट्रीज में।
जब ब्लैक फंगस हो जाती है किसी को तो क्या उसके गले में भी पेन होता है?
जी नहीं मैम, मैंने जो आपको सिम्टम बताए इसका यही एरिया है। और इसके देखिए, इसको यहीं पहले सिम्टम्स में अगर हम रोक लेंगे तो तो ये ठीक है। अगर इसके बाद ये खून की नलियों में चला जाता है और उसके जरिए ब्रेन तक पहुंच जाता है, तो उस हालात में फिर इसका इलाज बहुत मुश्किल हो जाता है और इसमें 20, 30 या अप टू 50% मॉर्टेलिटी देखी जाती है।
कहा जाता है कि ज़्यादा स्टेरॉइड खाने की वजह से ब्लैक फंगस होती है।
जी बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। आजकल महामारी का दौर है, दुनिया व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी देख देख के और दवाइयों का पर्चा, 10 दवाइयाँ, वो आज, आज की डेट में हर एक डॉक्टर है, वो कहता है मुझे ये बीमारी हुई थी, मैंने ये दवाइयाँ ली, ये बहुत अच्छी हैं, तू भी खा ले भाई। तो ये दुनिया दवाइयों का पर्चा फॉरवर्ड करी जा रही है, करी जा रही है। हालांकि हकीकत में ऐसा नहीं है। हर महामारी में हर मरीज के साथ अलग-अलग दवाइयाँ दी जाती हैं। आपने बिना प्रिस्क्रिप्शन के कोई दवाई नहीं लेनी। और अगर आपको कोई भी तकलीफ हो, गला खराब हो, खांसी हो, जुकाम हो, बुखार हो, आप अपने डॉक्टर से संपर्क करें, पहले दिन संपर्क करें और उनकी निगरानी में, देख रेख में अगर दवाइयाँ लेंगे, चाहे वो स्टेरॉयड हो, चाहे वो एंटीबायोटिक हो, तो या वो एंटीफंगल हो, अगर आप प्रिस्क्रिप्शन के द्वारा लेंगे तो उसका साइड इफेक्ट होने के खतरा बहुत कम रहता है।
जब किसी को ब्लैक फंगस हो जाती है तो उसे क्या प्रिकॉशन रखने चाहिए?
जी वंदना जी, ये बहुत अच्छा आपका सवाल है। तो देखिए, पहले तो यह कि कैंडिडेट कौन कौन है, किस किस को हो सकती है। जिनको अनकंट्रोल्ड डायबिटीज़ है, जिनको बहुत ज़्यादा मोटापा है, जिनकी किडनीज का कोई बीमारी है या कैंसर की बीमारी है या बहुत ज़्यादा हाई ब्लड प्रेशर है या हार्ट की डिजीज़ है, तो ये सारे वल्नरेबल माने जाते हैं। ऊपर से इनको बीमारी आ जाए तो ऐसा भी हो सकता है बीमारी इनकी ठीक हो जाए, अस्पताल से डिस्चार्ज हो जाएं और घर जाके इनको, क्योंकि फेफड़ों की निमोनिया हो जाता है, वायरल निमोनिया आता है इसमें, तो उसमें इनको हो सकता है घर पे ऑक्सीजन की सलाह दी जाए। और कई बार क्या मरीज करते हैं कि ऑक्सीजन का जो नेज़ल प्रोंग होता है, थ्रू जहां ऑक्सीजन जाती है, उसको वॉश नहीं करते, या ऑक्सीजन की जो बोतल है उसमें पानी बदलते नहीं रोज, तो वहाँ फंगस कई बार पैदा हो जाती है और वो फिर हमारे अंदर चली जाती है। तो इसमें हाइजीन का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना पड़ेगा। आपको वायरल डिजीज़ के दौरान दिन में तीन बार ब्रश करना है, नाक को साफ करना है या नेति कर लीजिए, वो सबसे अच्छा है। तो इस तरह के कुछ हम उपाय अगर कर लेंगे तो बिल्कुल बच सकते हैं।
बहुत समय तक वेंटिलेटर पे रहने वालों को ये अक्सर हो जाती है।
मैम, ये मल्टी फैक्टर्स हैं, वो भी एक फैक्टर है। ऐसा नहीं है कि जितने लोग वेंटिलेटर पे हैं उनको हो जाएगा। देखिए, इस वक्त सारे डॉक्टर्स और नर्सेज एक्सट्रीमली प्रेशर्ड में, तो हो सकता है कि कहीं आईसीयू सेटअप में पूरा ध्यान न रख पाए नर्सेज, तो और कई मरीज लगातार आईसीयू हाई फ्लो ऑक्सीजन ले रहे हैं, लिक्विड ऑक्सीजन ले रहे हैं और बहुत लंबे समय पे चल रही है और उनके गैजेट्स वगैरह कई बार नहीं बदले जा रहे, तो वहाँ ये खतरा हो सकता है।
ये आजकल बहुत तेजी से बढ़ रही है, इसके पीछे क्या वजह हो सकती है?
मैम देखिए, इसको मैंने आपको बताया कि ये म्यूकर माइकोसिस अपॉर्चुनिस्टिक डिजीज है। अगर इसको फेवरेबल मौसम मिलेगा, कोई भी मौसम, कोई भी बैक्टीरिया या कोई भी जीवाणु है, अगर उसको अपने मतलब का माहौल मिलेगा तो वो मल्टीप्लाई करेगा। ये माल इसको इस वक्त अपने मतलब का मरीज मिल रहे हैं, इसमें कमजोर इम्यूनिटी वाले लोग मिल रहे हैं, इसलिए बढ़ रही है। अगर वो इम्यूनिटी ठीक हो जाएगी तो ठीक हो जाएगी।
क्या होम्योपैथिक में इसकी कोई दवाई है?
जी, शुरुआती दौर में अगर मरीज आ जाता है तो ब्लैक फंगस की फंगस की मर्कसॉल हमारे पास है, बहुत सारी ऐसी और दवाइयाँ हैं, बेलाडोना है, सिलिशिया है, बहुत सारी ऐसी दवाइयाँ हैं। लेकिन फिर से अंडर मेडिकल सुपरविजन आप अपने फिजिशियन से बात करें, अपने सिम्टम्स बताएं, बिल्कुल इसकी दवाइयाँ मौजूद हैं।
डॉक्टर खरबंदा, आप हमारे साथ जुड़े, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद वंदना जी।
अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।